कि और गाइस क्या हाल है जब बात करने हैं वट्सैप के बारे में बिश्कली एक ट्रिक आपको मैं बताऊंगा जो आपके बहुत जादा काम आने वाली है तभी भी आप वट्सैप से कुछ भी बेचते हैं जिसे फोटो या वीडियो तो आप देखते हैं ऐसका साइज कम हो जाता है साइस कम हो जाता हैं तो इसके क्वालिटीÃ में भी फरक पड़ जाता है पहले जो यूज्वली हम भेजते हैं यहां गैलरी से भी है यह मैंने इसलेक्ट कर लिए वाली फोटो कि इससे यहां से संड्ड कर देंगे और कि इसका साइज बहुत चोटा होगा इसलिए जल्दी पहुंच जाएगी संड्ड हो गई अब मैं इसका आपको एक्चुल साइज दिखा देता हूं यह एक्चुली है कितने एंबी की कि इसलिए देखो यह है 4.79 एंबी करीब 4.8 एंबी की है निकाउन डी 3400 से कीजिए काफी अच्छा दिये सलार है गाइज वो फोटो में ने इस नंबर बसन करी थी थी वो 4.8 एंबी की और अब यहां पर पहुंची है 253 एंबी की तो करीब करीब 25 गुना कंप्रेस होके आई हो तो गाइज आपकी आप उसकी क्वालिटी का तो अंताज़ा लगाई सकते हैं चल उसको डाउनलोड करके मैं अब इसकी भी ट्रिक है इसमें कोई थर्ड पार्टी आप यूज नहीं है सिंपल आपको दुबारा से जाना है महीं पर यह जो क्लिप वाला इकन है इसे फिर से खोलेंगे अब गैलरी से नहीं भीजने हैं आपको डॉक्यूमेंट्स का यह साइन दिख रहा होगा इसे दब अब यहां पर से संड हो जाएगी देखिए इस 4.8 MB की थी 4.8 MB की ही जाएगी कोई कंप्रेशन नहीं होगा इसके पीछे का रिजन मैं आपको बताता होगा इस बहुत सिंपल है इस होता क्या है जो WhatsApp का कोडेक है उसके पास यह authority होती है वह किसी image का size कम कर सकता है ताकि वह easily चली जाए लेकिन डोक्यूमेंट के साथ वह छेर चार नहीं करता है क्योंकि डोक्यूमेंट में और भी कुछ important file हो सकती है जिने कोई भी user खोना नहीं चाहेगा इसलिए वह document के साथ छेर चार नहीं करता है सिर्फ image की quality कम कर सकता है यह रेखो गाईज यह आ गया है 4.8 MB का ह आया है जितना था कोई compression नहीं हो आया पर तो इसका मतलब image quality में कोई loss नहीं है बिल्कुल अच्छी quality के आपको image मिल जाएगी यहाँ पर देखने को यह हो चुका है download अब इसे खोलना है यहाँ पे simple open with gallery just once यह फोटो यह देखो बिल्कुल बढ़िया quality photo आई है इस चैनल को subscribe क कि आपकी बहुत जरूरत है आप support करोगे तभी हमारा channel आगे बढ़ पाएगा और बस इस तरह से अच्छा अच्छा content आपको मिलता रहेगा आगे भी thank you